Very good morning class. चलिए देखिए आज सुपरपोजिशन का न्यू पैटर्न ऑफ न्यूमेरिकल देखने वाले हैं। आ, ये आपको क्वेश्चन सर्किटरी गिवन है और इसका क्वेश्चन है कि आपको दो ब्रांचेस ए बी और सी डी से आपको करंट की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहला स्टेप जो हम सुपरपोजिशन में करते हैं वो ये देखते हैं कि सर्किटरी में कितने एक्टिव सोर्सेज प्रेजेंट है। एक्टिव सोर्स कौन से सोर्स होते हैं? एक्टिव सोर्स वो सोर्स होते हैं जो कि सर्किटरी को या आपके नेटवर्क को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। तो कौन से ऐसे सोर्स होते हैं जो एनर्जी प्रोवाइड करता है? आपका वोल्टेज सोर्स और करंट सोर्स जो होता है वो नेटवर्क को एनर्जी प्रोवाइड करता है। फाइन। अब देखिए इसमें कि हमारे गिवन सर्किटरी में कितने एक्टिव सोर्सेज हैं। आपके गिवन सर्किटरी में तीन एक्टिव सोर्सेज हैं, 10 वोल्ट, 120 एम्पियर और 40 एम्पियर। तो सबसे पहले हम 10 वोल्ट को कंसिडर करते हैं। आपको पता है कि सुपरपोजिशन में मैंने प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया है कि जब हम वोल्टेज सोर्स को कंसिडर करते हैं तो जितने भी करंट सोर्स हैं वो क्या हो जाते हैं, ओपन हो जाते हैं। आपके करंट सोर्स अगर ओपन हो जाते हैं तो हमको गिवन सर्किटरी में सिर्फ एक ही मैश मिलता है। मैश एनालिसिस भी आपके प्रीवियस वीडियो में मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। यहाँ पर हम क्या करेंगे, करंट के एक डायरेक्शन को मानेंगे और सॉल्व करेंगे। फिफ्टी I one plus यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल पहले आ रहा था प्लस टेन वोल्ट, नीचे वन फिफ्टी I one. तो I one की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगर माइनस टेन के माइनस वन बाई ट्वेंटी। आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है अगर माइनस की वैल्यू आती है। माइनस की वैल्यू अगर आपकी आती है तो आपको ये सोचना है कि इसका डायरेक्शन जो होगा वो अपोजिट होगा। आप जब इस तरह से ले रहे हैं तो आपको करंट की वैल्यू क्या आ रही है, ऑपोजिट आ रही है। मतलब अगर आपका डायरेक्शन ए से बी है तो आपका माइनस वन ट्वेंटी आ रहा है। मतलब यहाँ पर टेन वोल्ट को अगर कंसिडर करेंगे तो आपकी बी टू ए की वैल्यू क्या है, one upon twenty. I think I am clear. चलिए अब नेक्स्ट उसमें जाते हैं स्टेप टू में। स्टेप टू में हम क्या कर रहे हैं, स्टेप टू में हम जो दूसरा हमारा एक्टिव सोर्स था 120 एम्पियर उसको कंसिडर कर रहे हैं। उसको कंसिडर करेंगे तो हमारा जो वोल्टेज सोर्स है वो क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा, और जो हमारा करंट सोर्स है 40 एम्पियर वो क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, डिफरेंट इसमें पैटर्न और कंसेप्ट यूज हो रहे हैं। अब चलिए देखिए इसमें 120 एम्पियर आपके पास है यहाँ पर, जो कि दो उस भागों में वो हो रहा है, विभाजित हो रहा है। तो you know very well अगर दो, दो पार्ट्स में डिवाइड होता है करंट तो हम क्या यूज करते हैं, हम यूज करते हैं टोटल करंट। आपका करंट डिवीजन फॉर्मूला क्या है कि अगर मुझे I one निकालना है तो total current into opposite side resistance R two divided by R one plus R two. Fine. और इस केस में तो मुझे दोनों करंट चाहिए, मतलब ए से बी, मैंने ये ये वाला ब्रांच वाला और एक ये ब्रांच, दोनों करंट चाहिए। तो मतलब आप अगर आपको I one की वैल्यू भी निकालनी है और आई टू की वैल्यू भी निकालनी है। आई टू क्या होगा, आई टू होगा आपका आई मतलब total current into R one divided by R one plus R two. बस आपने वही किया है, आपने दोनों करंट की वैल्यू निकाल ली है। एक बार आप क्या कंसिडर करें, एक बार आप 50 कर रहे हैं और एक बार आप इसमें 150 करके निकाल लेंगे। Is it clear? ठीक।
तो आपकी वैल्यू निकल जाएगी, दो करंट की वैल्यू आ जाएगी, एक थर्टी और एक नाइन्टी एम्पियर आ रही है। ये कौन से करंट की वैल्यू है? ये ब्रांचेस से करंट की वैल्यू है, दोनों ब्रांचेस जो कि आपके क्वेश्चन में पूछा गया है, जब आप 120 एम्पियर को कंसिडर कर रहे हो। इसी तरह जब आप 40 एम्पियर को कंसिडर करोगे, आपका 120 एम्पियर ओपन हो जाएगा, आपका 10 वोल्ट सोर्स जो है वो वो हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। 40 एम्पियर को कंसिडर करेंगे, इसमें भी दो आपको भागों में विभाजित होते हुए नजर आ रहे हैं। This is your 150 actually, ठीक, दोनों भागों में विभाजित होते नजर आ रहे हैं। आप क्या करेंगे, कुछ नहीं, आप फॉर्मूला रखेंगे और फॉर्मूला रखने के बाद आप सॉल्व करेंगे और I one और आई टू की वैल्यू लाएँगे। I one और आई टू की वैल्यू निकालने के, इसमें भी I one और आई टू की वैल्यू कैसे आएगी, ऐसे ही करके total current into R one divided by R two plus R one, ये किसकी वैल्यू देगा, आई टू की वैल्यू देगा, क्योंकि ऑपोजिट साइड होता है। I one की वैल्यू कैसे आएगी, I into R two divided by R one plus R two करके इसमें फोर्टी एम्पियर में आपकी वैल्यूज आ जाएगी। लास्ट में देखिए इसमें आई ए बी, आई ए बी की वैल्यू देखिए आप, ये तीनों ऐड हुआ है। तीनों क्यों ऐड हुआ है, क्लियरली देखिए तीनों इसलिए ऐड हुआ है क्योंकि देखिए फर्स्ट उसमें जब आप निकाले थे तो आपका करंट का डायरेक्शन क्या था, ए से बी तक, ठीक, और ये दोनों केसेस में जब आपका करंट आ रहा है तो ए से बी की ओर जा रहा है। देखिए यहाँ पर भी करंट जो है, this is your A, this is your B, this is your C and this is your D. तो जब आप कंसिडर कर रहे हो 40 एम्पियर या 120 एम्पियर या आप कंसिडर कर रहे हो 10 वोल्ट, आपका करंट का डायरेक्शन क्या है, ए से बी की ओर, इसलिए ये आपका क्या होगा, ऐड होगा। ए बी जब आप निकालोगे तो तीनों करंट, मतलब जो 10 एम वोल्ट से पॉसिबल है और दूसरा आपका जो 120 एम्पियर और जो आपका 40 एम्पियर से आ रहा है वो आपका तीनों सम हो जाएगा। फाइन। अब नेक्स्ट स्टेप में देखिए आईसीडी, आईसीडी में जो आपका 120 एम्पियर और आपका 40 एम्पियर से कंसिडर हो रहा है, देखिए 40 एम्पियर से ये सी डी ऊपर की ओर जा रहा है, यहाँ पर भी 120 एम्पियर से देखिए सी डी मतलब सी डी का डायरेक्शन है, ठीक। लेकिन यहाँ पर देखिए आप जब 10 वोल्ट को कंसिडर करें, आपका करंट इस तरह से घूम रहा है तो ये डी से सी की ओर आ रहा है, किसमें आ रहा है, डी से सी की ओर। तो अगर डी से सी की ओर आएगा, जो 10 वोल्ट के कारण रिस्पॉन्सिबल होगा सी डी का करंट, वो क्या होगा, माइनस होगा और आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। चलिए thank you, repeat करिए, डाउट होगा तो पूछिएगा।